दोस्तों welcome to Azhar Yusuf channel. थाने से चौबीस घंटे का सफ़र करके मैं आ गया हूँ दिल्ली में और मैं निकला हूँ अपने पंद्रह दिन की सोलो ट्रिप पे। और दोस्तों ये जो ट्रिप है ना वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है मेरे लिए, क्योंकि ये ट्रिप के बाद बहुत सारी चीज़ें या तो हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी या एक नई कहानी शुरू होगी। मैं किस चीज़ को रिफ़र कर रहा हूँ वो मैं अभी नहीं बता सकता, बाद में कभी बताऊँगा ज़रूर। लेकिन दोस्तों मैं फ़िलहाल दिल्ली में हूँ और क्योंकि ये ट्रिप इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है तो मुझे लगता है जो पहली जगह होगी वो भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी और इसीलिए मैंने चुना है कि पहली जगह जो मैं एक्सप्लोर करूँगा और जो मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा वो है निज़ामुद्दीन दरगाह, Hazrat Nizamuddin दरगाह। हम सबसे पहले जा रहे हैं। दोस्तों बहुत पहले ये वीडियो कवर किया था मैंने, ये जगह को मैंने कवर किया था, लेकिन उस टाइम पे मैंने मोबाइल से शूट किया था। इस बार मैं गोप्रो से शूट करने वाला हूँ। वो टाइम पे मैं सुबह छः बजे आया था तो बाहर बाहर का जो माहौल था ना वो एक्सप्लोर नहीं कर पाया था, लेकिन आज दरगाह से पहले हम बाहर का माहौल एक्सप्लोर करेंगे। दोस्तों कितना रश और कितना इंटिमिडेटिंग यहाँ का जो बाहर का माहौल होता है ना, आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों सबसे पहले अगर मैं बताऊं ना तो यहाँ पे पहुँचना कैसे है, तो आपको अगर स्टेशन जो सबसे नज़दीकी स्टेशन होगा वो है हज़रत निज़ामुद्दीन रेलवे स्टेशन और वहाँ से हार्डली दो किलोमीटर है। इनफैक्ट अगर आप चल सकते हो ना तो चल के भी आ सकते हो, वरना रिक्शा आपको पचास रुपए के आसपास छोड़ देगी। दो किलोमीटर से ज़्यादा दूर है नहीं, वॉकेबल है लेकिन आपको लग जाएगा आधा घंटा अगर आप बाय वॉक आओगे तो। और मैं पहुंच गया हूँ यहाँ पे पुलिस स्टेशन के पास और यहाँ से जो दरगाह का जो रास्ता होता है ना वो होता है शुरू। यहाँ पे एक बोर्ड आपको दिखाई देगा जहाँ पे लिखा होगा दरगाह हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया या फिर मिर्ज़ा गालिब की मज़ार, और यहाँ से अंदर की तरफ टर्न मारते हुए आपको जाना है। और अब मैं आपको बताऊंगा कि यहाँ पे जो बाहर का माहौल होता है ना वो कैसा होता है। ये देखिए, ये जो आप पूरा देख रहे हो ना, ये पूरी गली क्रॉस करने के बाद आएगा वो दरगाह। लेकिन फ़िलहाल ये मैं बता देता हूँ, ये सुबह के I think ग्यारह बज रहे हैं, लेकिन यहाँ पे बहुत सारे फूल वाले आपको देखने के लिए मिलेंगे और बहुत सारी चीज़ें खाने के लिए और शॉपिंग करने के लिए भी आपको मिलेगी। ये देखिए दोस्तों, थोड़ा सा और आगे चलने के बाद आपको ये मस्जिद देखने के लिए मिलेगी। वैसे तो दस बजे का टाइम है, पता नहीं ये टाइम नमाज का तो है नहीं, लेकिन बहुत सारे लोग अंदर जाते हुए दिख रहे हैं आपको। और जैसे मैंने आपको बोला, यहाँ पे ठंड के लिए आपको बहुत सारी चीज़ें मिल जाएगी शॉपिंग करने के लिए, और खाने पीने की तो आपको बिल्कुल भी अफसोस नहीं होगा। खाने पीने के लिए आपको बहुत सारे ऑप्शंस यहाँ पे मिल जाएंगे। ये देखिए ऐसा कुछ है। थोड़ा सा आगे जाओगे ना तो यहाँ पे आपको कुछ ऐसा देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पे अंदर जाओगे तो मिर्ज़ा गालिब की मज़ार और चौंसठ खंबा बोलते हैं, ऐसी कोई जगह यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगी। मैं जब भी आया हूँ यहाँ पे गया हूँ, लेकिन अभी फ़िलहाल हम दरगाह पहले जाते हैं और बाद में इस जगह को एक्सप्लोर करेंगे।
ये देखिए, कुछ शॉपिंग के लिए, कुछ खाने के लिए, और सीधा वहाँ पे हम जाएंगे जहाँ पे दरगाह है। वैसे ये भी एक रास्ता है जहाँ से आप आ सकते हो। वैसे हम इस रास्ते से आए, आप चाहो तो इस रास्ते से भी आ सकते हो जो रिलेटिवली काफ़ी शांत लग रहा है। हम पहुंच गए दरगाह के काफ़ी नज़दीक। यहाँ पे अगर आप गरीबों को खाना खिलाना चाहो तो यहाँ पे खिला सकते हो, लेकिन अब हम बहुत नज़दीक पहुँच गए। ये आखिरी कुछ स्टेप्स है जिसके बाद दरगाह आ जाएगी। ये देखिए, यहाँ पे वज़ू करना है अगर आपको तो। एक अलग सी महक आ रही है यहाँ पे। और ये
यहाँ पे रखिए
जूते बैग अगर रखना है तो आप इनके पास रख सकते हो, लेकिन मैं प्रेफर करूँगा ले जाना। ये देखिए, इस तरफ चलते।
भाई, यहाँ रख
मैं जब hazratnizamuddin गया था तो मैंने अपनी चप्पल यहाँ रखी थी। ये चाचा एग्जैक्टली आपको जो मेन डोर है ना उसके बाहर मिलेंगे। वैसे तो आप यहाँ पे अपना सामान भी रख सकते हो, लेकिन मैं आपको एडवाइस दूंगा कि अपना सामान अपने साथ ले जाए, वही बेटर रहेगा। और दोस्तों ये है वहाँ का मेन गेट। ये जो आप देख रहे हो ना, थोड़ा सा वो जो पूरी गली है वो क्रॉस करने के बाद ये जो मेन गेट आता है ना, ये है वो। और मेन गेट के अंदर जाते ही दरगाह शुरू हो जाएगी। तो ये वो मेन गेट है और यहाँ से अभी मैं आपको अंदर ले जाता हूँ और अभी मैं बताता हूँ hazratnizamuddinauliyadargah. और यहाँ पे जैसे आपको पूरी गली में मिला है वैसे ही आपको ये गेट के पास बहुत सारे चद्दर और बहुत सारी चीज़ें मिल जाएगी जो आप चढ़ावा दे सकते हो। तो दोस्तों इसीलिए मैं कहता हूँ कि वहाँ पे इतनी दूर से चद्दर लाने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ पे मेन गेट पे भी आपको मिल जाएगा, तो कोई इशू नहीं है और प्राइसिंग सेम है। और अब फाइनली मैं पहुँचा hazratnizamuddin दरगाह, जो कुछ थोड़े से दूर से कुछ ऐसी दिखती है। दोस्तों इन रिलीजियस जगहों पे जाने का ना अपना एक अलग मज़ा है। और मैं क्योंकि ये ट्रिप मेरे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी, मैं सिक्सटी वीडियोस बनाने वाला था, ये मेरा टारगेट था और इतने वीडियो मैंने एक्चुअली बनाए। तो मैं चाहता था जो पहली जगह मैं जाऊँ ना वो बहुत ज़्यादा पीसफुल हो। और एक्चुअली मैं जब यहाँ पे गया ना इतना पीसफुल फील किया मैंने कि मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप दिल्ली जब भी जाओ तो आप यहाँ पे जाओ ज़रूर। और दोस्तों मैं आपको और नज़दीक से अगर बताऊँ ना तो ये देखिए कुछ ऐसी दिखती है। वहाँ पे संडे का दिन था, मुझे आज भी याद है संडे का दिन था यहाँ पे, इसीलिए आप देख रहे होंगे कि बहुत ज़्यादा रश था। इसके पहले मैंने जब कवर किया था ना hazratnizamuddin दरगाह, तो इतनी ज़्यादा रश नहीं थी क्योंकि मैं सुबह छः या सात बजे आया था, अभी दस या ग्यारह बज रहे थे I think, और बहुत सारा रश था।
बहुत सारे लोग थे। तो एक्सपेक्ट करना कि सुबह दस ग्यारह बजे इतना रश है तो all through out the day आपको काफ़ी रश देखने के लिए मिलेगा। लेकिन फिर भी वहाँ पे इतनी सारी जगह है कि आपको बहुत अच्छे से जगह मिल जाएगी और बहुत आराम से। और ये जो जगह है ना, मैं आपको थोड़ी देर में बताऊंगा, यहाँ पे भी आप अंदर जाके बैठ सकते हो। खास करके जो औरतें होती है, अगर उनको थोड़ी सी प्राइवेसी चाहिए तो वहाँ पे वो अंदर जाके बैठ सकते हैं। एक अलग ऑरा है दोस्तों इस जगह पे जो वर्ड्स में नहीं बताया जा सकता, आप वहाँ पे जाके ही फील कर सकते हो। और ये वो जगह है जो मैं आपको बता रहा था कि अगर वहाँ पे औरतों को थोड़ी सी प्राइवेसी चाहिए ना, तो ये जगह ऐसी है जहाँ पे आप आराम से बैठ सकते हो। इनफैक्ट मैं देख रहा था कि बहुत सारी फैमिलीज़ जिसमें औरतें ज़्यादा थी ना, वो यहाँ पर कोने में जाके बैठ रही थी और काफ़ी अच्छी जगह है, यहाँ पर आप आराम से बैठ सकते हो। और बहुत सारा टाइम, ये जिस तरह से ये जगह बनी हुई है ना, बहुत सारा टाइम आप स्पेंड कर सकते हो डेफिनेटली। इससे पहले कि मैं आपको अंदर ले जाऊं, मैं बाहर का आपको एरिया बताना चाहता हूं कि बाहर का एरिया कितना खूबसूरती से बना हुआ है। ये जो पूरी जगह आप देख रहे हो ना, ये एक्चुअली एंट्रेंस के बहुत ज़्यादा नज़दीक है, जो मेन दरगाह का एंट्रेंस है वहाँ पे। यहाँ पे आप ये जो देख रहे हो ना, जो डायरी लेके खड़े हैं, उनको पैसे दे सकते हो, लेकिन डेफिनेटली ये लोग आपसे ज़बरदस्ती नहीं करेंगे। डेफिनेटली आपसे मांगेंगे लेकिन ज़बरदस्ती नहीं होगी। अगर आपको देना है तो आप दे सकते हो, नहीं देना है तो कोई बात नहीं। लेकिन अगर आप देना चाहते हो तो इनको दे सकते हो। ये कुछ आपका नाम वगैरह लिखते हैं और पैसे ले लेते हैं, और कोई भी आपको कुछ फोर्स नहीं करता कि आपको पचास रुपये देने हैं, सौ रुपये देने हैं, पाँच सौ रुपये देने हैं। आप जो भी दो ना, बहुत अच्छे से ये लोग एक्सेप्ट कर लेते हैं। ये है दरगाह के पीछे वाला हिस्सा। इससे पहले मैंने जैसे आपको बोला, इससे पहले कि मैं आपको अंदर ले जाऊं, मैं पूरा एरिया आपको अच्छे से दिखाना चाहता हूं। यहाँ पे वज़ू के लिए एक अलग से जगह है। ये जो आप जगह देख रहे हो ना, ये वज़ू के लिए अलग से जगह है जहाँ पे आप वज़ू कर सकते हो। और ये है पीछे वाला एरिया जो इतना ही ज़्यादा खूबसूरत है। और ये जो आप देख रहे हो ना अभी, ये है मस्जिद। ये जो आपने देखा था, यहाँ पे अगेन बहुत सारी दुकानें आपको, क्योंकि पीछे वाला हिस्सा है, पीछे की तरफ से भी आप आ सकते हो। यहाँ पे अगेन चद्दर की बहुत सारी दुकानें आपको मिल जाएगी, वज़ू खाना, और एक तरफ वज़ू खाना है और एक तरफ जो आप देख रहे हो ना ब्राउन कलर का, वो मस्जिद है। तो आप यहाँ पे नमाज़ भी पढ़ सकते हो। ये बहुत अच्छा लगा मुझे कि दरगाह से ही रिलेटेड या दरगाह के ही आसपास आपको मस्जिद भी देखने के लिए मिल सकती है, तो आप वहाँ पे नमाज़ भी पढ़ सकते हो। लेकिन दोस्तों ये जो जगह है ना, वो प्रॉपर, मैंने कहा ना, मैंने वहाँ पे इतना अच्छा फील किया, इतना अच्छा लगा मुझे यहाँ पे जाके कि अगेन वर्ड्स में बताया नहीं जा सकता दोस्तों। लेकिन अब टाइम आ गया कि मैं आपको अंदर ले जाऊँ, और अंदर जाने के बाद कुछ ऐसा आपको देखने के लिए मिलेगा दोस्तों। बहुत सारे लोग यहाँ पे बहुत सारी चद्दर चढ़ा रहे थे, और जैसे मैंने आपको बोला संडे का दिन था तो बहुत ज़्यादा रश था, लेकिन फिर भी आ, क्योंकि वहाँ पे फेथ और वहाँ का ऑरा इतना ज़्यादा अलग था ना कि इतने रश में भी आपको काफ़ी पीसफुल और काफ़ी अच्छा लगता है। ये मैं आपको अंदर का एरिया बता रहा हूँ। लिटरली अंदर का जो एरिया है ना, वो और बहुत ज़्यादा खूबसूरत तरीके से बनाया गया है। और मैं पूरा थ्री सिक्सटी डिग्री व्यू आपको नहीं बता पाया क्योंकि वो मैंने शूट नहीं कर पाया, लेकिन जो मेन दरगाह का हिस्सा है ना, सिर्फ वो शूट कर पाया और सिर्फ वो मैं आपको बता रहा हूँ। और वो बहुत अच्छा है, बहुत पीसफुल और बहुत अच्छा लगा मुझे यहाँ पे आके। दोस्तों एक चीज़ मैंने फ़ील किया जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ कि मैं बहुत सारी दरगाहों पे गया हूँ, लेकिन ये इकलौती ऐसी दरगाह है जो मुझे, मैंने कितने सारे लोगों को रोते हुए दुआ मांगते हुए देखा है।
ऐसा मैंने नहीं देखा। लोग दरगाह जाते हैं, दुआ मांगते हैं, वापस आ जाते हैं, लेकिन ये एक ऐसी जगह थी जहाँ पे मैंने देखा कि कितने सारे लोग, बहुत सारे लोग, इनफैक्ट एक या दो नहीं, बहुत सारे लोग वहाँ पे रो रो के दुआ मांग रहे थे। तो आप समझ सकते हो कि hazratnizamuddinauliyadargah पे इनका फेथ कितना ज़्यादा है, कितना ज़्यादा है। और यहाँ पे ये जो फेथ इनके चेहरे पे दिखता है ना, ये बहुत अलग सा है दोस्तों। यहाँ पे जाके मैं मैं तीसरी बार बोल रहा हूँ, लेकिन डेफिनेटली यहाँ पे जाके ही आपको पता चलेगा कि इनका फेथ कितना ज़्यादा है, कि ये लोग कितना रो रो के दुआ मांग रहे हैं और कितना डेस्परेटली कोई चीज़ चाहते हैं और इनसे मांगते हैं। तो ये चीज़ मुझे बहुत अलग लगी, बहुत अजीब भी लगी एक्चुअली पहले तो, लेकिन एक नहीं, मैंने कई लोगों को देखा रोते रोते दुआ मांगते हुए। तो ये आपको वहाँ पे आप जाओगे ना तो बहुत सारे लोग आप तो आपको रोते हुए दिखेंगे। तो ओवरऑल दोस्तों ये मेरा एक्सपीरियंस जो था ना, आप कौन से भी, आप हिंदू हो, मुस्लिम हो, क्रिश्चियन हो, मुझे लगता है आपको यहाँ पे जाना चाहिए। यहाँ का फील, यहाँ का ऑरा बहुत ज़्यादा अलग है और बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा।